श्री कृष्णा दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sidhi Prapti में। आज की वीडियो मैंने खास तौर पर अपनी माताओं और बहनों के लिए बनाई है। आज मैं आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करूंगी जो आपने सुनी तो होंगी ही। आपने ये तो सुना ही है कि हमारे रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। तो माताओं बहनों, जब भी आप अपने परिवार के लिए भोजन तैयार करें तो बस इस भाव से ही बनाएं कि आप भोजन नहीं बना रही हैं, माँ अन्नपूर्णा का भोग बना रही हैं। भोजन को बिल्कुल प्रेम से, शांत मन से ही बनाएं। आप कभी भी ये ना सोचें कि तो ये मेरा रोज़ का काम है, बस खाना पकाओ छुट्टी पाओ। नहीं, यदि आप खाने को प्यार से बनाकर अपने परिवार के सदस्यों को खिलाती हैं तो स्वतः ही आपके घर में बरकत होने लगती है। और यही भोजन ना केवल स्वाद बनेगा बल्कि एक ऐसी ऊर्जा का स्रोत बनेगा जो आपको निरोगी तन और मन प्रदान करेगा। ये तो आपने सुना ही होगा, जैसा अन्न वैसा मन। अगर आप भी चाहती हैं माँ अन्नपूर्णा की कृपा तो बस अपनाइए ये वाला उपाय। प्रेम से खाना खिलाओ, घर में बरकत पाओ। माँ अन्नपूर्णा की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहे। Thank you. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि मैं और नए नए वीडियोस आपके लिए लाऊं।